नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 17 मार्च 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता दूं कि कल से, इनफैक्ट परसों से इफेक्टिवली विनीत सर ने एक वीडियो अपलोड करनी शुरू की है daily one liner current affairs. ये daily one liner current affairs आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो लोग एसएससी पीसीएस टाइप के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए daily one liner current affairs बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए, वन लाइनर करंट अफेयर्स में हमको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है। इस पर्टिकुलर पोस्ट पे किसका अपॉइंटमेंट हुआ, कौन सी कॉन्फ्रेंस किस जगह पे हो रही है, किस पर्टिकुलर टॉपिक पे हो रही है, उसकी थीम क्या है, तो इस प्रकार की जो रटने वाली इंफॉर्मेशन होती है वो in one liner current affairs में दी जाती है। और जो मैं daily news analysis current affairs आपके साथ डिस्कस करता हूं उसमें थोड़ी एनालिटिकल न्यूज होती है। तो यहाँ पे जो इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको न्यूज समझा रहा हूँ वो एनालिटिकल है, इसके बाद जो एडिटोरियल डिस्कशन आएगा वो एनालिटिकल है। और सीधे सीधे जो इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए एग्जाम्स पर्सपेक्टिव में, आज का कुछ भरोसा नहीं, यूपीएससी में भी पूछी जा सकती है स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, तो उसके लिए वो जो one liner current affairs daily के बेसिस पे विनीत सर अपलोड कर देंगे दोपहर तक या शाम तक, वो भी आप देख लीजिएगा। वीडियो पड़ी हुई है 15 तारीख और 16 मार्च दोनों की, आप वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हो। अच्छा, एक और बात, आज एक फ्लाइट पकड़नी है तो एडिटोरियल डिस्कशन हो सकता है थोड़ा लेट हो जाए, 2 या 3 बजे तक दिन में आपको मिले, तो kindly bear with me. Daily news analysis को हम लोग डिटेल में यहाँ पे देखते हैं। कौन कौन सी डेली न्यूज एनालिसिस? तो पहली है neutrality for Ukraine on the table. Sergei Lavrov Russia के रिप्रेजेंटेटिव यूक्रेन की न्यूट्रलिटी को लेकर क्या बोल रहे हैं इसके बारे में बात करेंगे। भारतीय सरकार ने 156 कंट्री के नेशनल्स के ई टूरिस्ट वीजा को यहां पे रिस्टोर कर दिया है। फाइनली पैंडेमिक के बाद टूरिज्म के लिए हमारी कंट्री फिर से खुलती हुई नजर आ रही है, इसको देखेंगे। फिर patent rights on Covid 19 jabs में भी वेव्ड। एक बार को लगेगा कि ये जो यूरोपियन यूनियन का प्रपोजल आ रहा है काफी आप कह लीजिए कि प्रोग्रेसिव है, बट उतना प्रोग्रेसिव मुझे लगा नहीं, क्योंकि इसमें बहुत टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ इस प्रपोजल को लाया जा रहा है। एग्जैक्टली एंड में प्रपोजल कैसा होगा इसके बारे में कोई खास जानकारी अभी के लिए दी नहीं गई है, तो इसको देखेंगे। वन रैंक वन पेंशन को लेके जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उन प्रॉब्लम्स के ऊपर फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि जो भी मैकेनिज्म यहाँ पे वन रैंक वन पेंशन के लिए डिवाइस किया गया है वो सही है, पिटिशनर्स की बात को यहाँ पे नहीं माना जा सकता, इसको देखेंगे। एविएशन टरबाइन फ्यूल की जो दाम है वो 18% बढ़ चुके हैं, कितने थे पिछले साल, कितने हैं अभी जनवरी सब तक कितने बढ़े हैं, इसको देखेंगे। अभी की सरकार का प्लान है कि 13 रिवर्स को इंडिया के अंदर रिजुविनेट किया जाएगा, इसके बारे में बात करेंगे। मनरेगा स्कीम की रनिंग में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं इसके बारे में बात करेंगे। Okay, word of the day देख लेते हैं। कॉम्पेंडियस क्या मतलब होता है इसका? संक्षिप्त, मुख्तसर, सारगर्भित। कंटेनिंग और presenting the essential facts of something in a comprehensive but concise way. Compendious मतलब कि आप किसी चीज को समझा रहे हो, समझाने में आपने ठीक ठाक डिटेल्स दे दी, लेकिन आपने उसको बहुत वर्बोस वे में नहीं समझाया, बहुत मतलब बोलते चले जा रहे हैं, खत्म ही नहीं हो रहे, ऐसे नहीं समझाया भाई, बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिवली समझाया लेकिन कम शब्दों में समझा दिया, कंसाइज, छोटे समय में कम शब्दों में समझा दिया और डिटेल उसकी पूरी समझा दी, तो इसको बोलते हो कि समझाया पूरा है, कॉम्प्रिहेंसिवली समझाया, लेकिन कम शब्दों में, वर्बोज नहीं है, जल्दी समझा दिया। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक दिया हुआ है। Telegram Group पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। मैं कोशिश करूंगा कि आगे आने वाले समय में इंस्टाग्राम पे भी कुछ पीडीएफ प्रोवाइड करने का मैकेनिज्म निकालूं जो लोग टेलीग्राम यूज नहीं करते। कुछ ऐसे भी मैसेजेस मुझे आए थे। और if possible for you please click the join button. आगे आने वाले तीन से चार दिनों में मैं आपको एनसीईआरटी की काफी वीडियोस प्रोवाइड करूंगा। I think that will be helpful for you. चलिए, neutrality for Ukraine is on the table, ऐसा बोला है सर्जेई लेवरोव ने। क्या बोल रहे हैं ये? There is hope for compromise. देखिए, रशिया ने बोला है कि यूक्रेन के साथ जो भी पीस टॉक्स के ऊपर बातचीत हो रही है आसान नहीं है, लेकिन फिर भी होप है कि किसी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज हम ले सकते हैं। रशिया को भी एक लिमिट से ज्यादा जंग लड़के कुछ मिलने वाला है नहीं। हालांकि रशिया का स्टांस यहाँ पे बहुत ज्यादा आप कह सकते हो ऑब्स्टिनेट है, कड़ा है। रीजन बीइंग रशिया को पता है वो एडवांटेज पे है, ऑलरेडी उनके ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लग चुके हैं, इससे ज्यादा उनके अगेंस्ट ज्यादा कुछ हो नहीं सकता। तो रशिया चाहता है कि भाई ठीक है, जितना ज्यादा यहाँ पे ग्राउंड गेन कर सकते हो गेन कर लो। यूक्रेन को भी समझ में आ रहा है कि पूरी दुनिया तो मदद करने को आ नहीं रही, तो पीस टॉक्स करके जैसे तैसे जंग को बंद कर लो, वो ज्यादा बेटर है। हालांकि यूक्रेन ने साफ साफ बोला है कि हम सरेंडर नहीं करेंगे, हम रशियन धमकियों को नहीं मानेंगे। बेसिकली जो रशिया बोल रहा है ना कि तुम मान लो क्रीमिया तुम्हारा नहीं, डॉनबास तुम्हारा नहीं, लुहांस्क तुम्हारा नहीं, तो यूक्रेन बोल रहा है बैठ के बातचीत करो, हर चीज अभी मत मनवाओ। रशिया की डिमांड्स क्या है कि ईस्टर्न यूक्रेन में जो लोग रहेंगे उनकी सिक्योरिटी के बारे में, यूक्रेन के डीमिलिटराइजेशन के बारे में, यूक्रेन में जो रशियन स्पीकिंग आबादी रहती है उसके अगेंस्ट जो अत्याचार होता है उसको रोकने के लिए। अब देखो, ये बात तो तय है कि जब वॉर बंद होगा ना, यूक्रेन के अंदर जो भी रशियन एथनिसिटी के लोग हैं उनको प्रॉपर तरीके से ट्रीट नहीं किया जाएगा यूक्रेनियंस के द्वारा। यूक्रेनियंस के अंदर एक चिढ़ आ गई होगी रशियन से, और ऑब्वियस है इतना बड़ा वॉर जो छेड़ दिया रशिया ने, तो रशिया चाहता है कि यूक्रेन के अंदर जो भी रशियन स्पीकिंग पीपल रहते हैं उनके इंटरेस्ट बचे रहें, उनके इंटरेस्टों का ध्यान रखा जाए, नाटो का इन्वॉल्वमेंट ना हो यूक्रेन के अंदर। और ये तो भाई देखो साफ साफ बोल दिया वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने। वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की भले यहाँ पे नो फ्लाई जोन की बात कर रहे हैं, सिक्योरिटी एड की बात कर रहे हैं, रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात कर रहे हैं, लेकिन at the same point of time Volodymyr Zelensky ने बोल दिया है कि भैया हम नाटो ज्वाइन नहीं करेंगे। उनको क्लियरली समझ में आ गया। वैसे तो यूक्रेन के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि फाइनल टारगेट उनका नाटो ज्वाइन करना है, बट खुद वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहे हैं we will not join NATO, क्योंकि अब वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को इतना पता चल गया है नाटो ज्वाइन करने का कोई फायदा है नहीं, नाटो ना आज उनकी मदद करने के लिए आया है। और मैं आपको एक और बात बताऊं, for example Turkey is a member of NATO. कल की डेट में मान लीजिए टर्की की किसी कंट्री के साथ जंग छिड़ जाती है, मान लीजिए टर्की की ग्रीस के साथ जंग छिड़ जाती है या किसी और कंट्री के साथ जंग छिड़ जाती है। ग्रीस का एग्जाम्पल यहाँ पे सही इसलिए नहीं है क्योंकि Greece is also a member of NATO. तो हाइपोथेटिकली आप मानिए कि टर्की की रशिया के साथ वॉर छिड़ जाता है, तो क्या आपको लगता है कि टर्की की मदद के लिए नाटो आएगा? देखिए वो जमाने चले गए जब दूसरी कंट्रीज की मदद के लिए ग्रुपिंग आया करती थी, अपना पचड़ा खुद निपटो।
यूएसए ये जो नाटो का बाप बना फिर रहा है ना, कल की डेट में नाटो के किसी एक मेंबर की नॉन नाटो मेंबर से लड़ाई हो जाती है, जिसमें यूएस और बाकी यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज का स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट नहीं है, वो वॉर में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। सेम यही तो हुआ था अर्मेनिया के साथ। अर्मेनिया भी तो सीएसटीओ का मेंबर था, अजरबैजान और टर्की ने मिलकर जब अटैक किया अर्मेनिया के ऊपर, रशिया मदद के लिए नहीं आया। तो नाटो के हेड के अंदर अगर कोई मेंबर है कल की डेट में उसकी जंग छिड़ जाती किसी नॉन नाटो मेंबर के साथ, तो नाटो मदद के लिए आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो जेलेंस्की को भी ये समझ में आ गया है कि भाई नाटो ज्वाइन करने से ज्यादा कुछ मिलने वाला है नहीं यहाँ पे। जेलेंस्की को यह भी समझ में आ गया है कि प्रैक्टिकली ग्राउंड लेवल पे रशिया के साथ बायलेटरली बातचीत करके चीजों को सॉर्ट आउट करो। अब जब जेलेंस्की ने इस प्रकार का स्टेटमेंट दिया तो सर्जेई लेवरोव ने बोला कि भाई ये तो बिजनेस लाइक स्पिरिट है, हम यही चाहते हैं, हम बैठ के बातचीत करेंगे, कोई सॉल्यूशन निकालेंगे, जंग रोकेंगे, जल्दी जल्दी जंग रुक जाए यार, यही सबसे बेटर है, लोग बहुत परेशान हैं। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। Next, India restores e tourist visa for 156 countries. देखिए कुछ दिन पहले इंडिया की तरफ से एक अनाउंसमेंट आया था कि international flights to and from India शुरू हो रही है, मतलब जो भी टूरिस्ट वगैरह है वो इंडिया के अंदर एंट्री कर सकते हैं। अब कोविड पैंडेमिक के समय पे जितने भी ई टूरिस्ट वीजा इशू हुए थे उनको सस्पेंड कर दिया गया था। अब वो सारे के सारे ई टूरिस्ट वीजा फिर से रिस्टोर किए गए हैं। देखिए जो पांच साल के ई टूरिस्ट वीजा इशू हुए थे वो भी रिस्टोर किए गए। जापान और यूएस के सिटीजन्स को जो दस साल के ई टूरिस्ट वीजा इशू हुए थे वो भी यहाँ पे रिस्टोर कर दिए गए। तो जो पेंडेमिक के समय पे सस्पेंड कर दिए गए थे उनको यहाँ पे रिस्टोर कर दिया गया है। एक सौ छप्पन कंट्रीज के लिए फिर से tourist visa, electronic tourist visa की फैसिलिटी को यहाँ पे खोल दिया गया। तो आप सी पोर्ट के थ्रू और आप हवाई मात्रा के थ्रू, हवाई you know माध्यम के थ्रू इंडिया के अंदर एंट्री मार सकते हैं। हाँ, जो लैंड बॉर्डर है और जो रिवरीन बॉर्डर्स है, जैसे कि लैंड बॉर्डर में हो गया अटारी वाघा बॉर्डर विद पाकिस्तान, ये अभी के लिए बंद है। इनके लिए एक अलग से नोटिफिकेशन आएगा भारत सरकार की तरफ से कि भाई इनको कब खोलना है कब नहीं खोलना है। अफगान नेशनल्स के लिए एक e emergency ex miscellaneous visa दिया जाता है, जो कि अफगानियों को मिलता है छह महीने के लिए। इंडिया में आके वो काम नहीं कर सकते, लेकिन हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन वो इस पर्टिकुलर वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीजा अभी भी जारी है, इसके थ्रू अफगानियां इंडिया के अंदर आ सकते हैं। तो अभी के लिए प्रोग्रेसिव स्टेप है एक सौ छप्पन कंट्रीज के साथ टूरिज्म को रिवाइव करने के लिए, इंडिया के अंदर और बाहर मोबिलिटी के लिए ये फैसिलिटी रिस्टोर कर दी गई है। ये लोग इंडिया के अंदर आएंगे, हमारे सर्विस सेक्टर को एक पुश मिलेगा। हम बस यही उम्मीद कर सकते हैं कि फिर से कोरोना ना फैलने लगे। तो जो रेगुलर पेपर टूरिस्ट वीजा था पांच साल का, जो कि फॉरेन नेशनल्स को इशू किया जाता है, और इलेक्ट्रॉनिक वीजा इनको भी यहाँ पे रिस्टोर किया गया है। जो दस साल का वीजा हुआ करता था यूएस और जापान के सिटीजन्स का, उसको भी यहाँ पे रिस्टोर किया गया। ये लोग एयरपोर्ट के थ्रू और सी पे जो इमिग्रेशन चेक पोस्ट होते हैं उनके थ्रू इंडिया के अंदर एंट्री मार सकते हैं। GS paper two government policy and intervention में न्यूज काम आएगी। फिर एक न्यूज निकल के आ रही है, patent rights on COVID nineteen vaccine में भी वेट। अब बेसिकली ये बातचीत चल रही है, इस बातचीत में कितने महीने लगेंगे पता नहीं, और कौन-कौन सी चीजों को पेटेंट राइट्स वेवर मिलेगा ये भी पता नहीं। मतलब ये न्यूज तो मुझे कतई फर्जी लग रही है, लेकिन फिर भी चलिए ठीक है।
तो ओवरऑल न्यूज आई है तो देखते हैं। यूरोपियन यूनियन ने यहाँ पे प्रपोजल दिया है कि जो international pharmaceutical companies intellectual property rights held करती हैं कोविड 19 वैक्सीन की, उनको पाँच साल तक के लिए रिलैक्स किया जा सकता है। इसका क्या मतलब समझोगे? इसका मतलब यही है कि फाइजर और मॉडर्ना जैसी वैक्सीन है, यूरोपियन यूनियन में मान लीजिए कोई वैक्सीन बनी तो उस पर्टिकुलर वैक्सीन को बिना किसी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के दूसरी कंट्री में बनाया जा सकता है और बेचा जा सकता है। ये तो मैंने एक जनरल आपको एक इंफॉर्मेशन दी, लेकिन इस इंफॉर्मेशन में बहुत चेक्स हैं, बहुत इफ्स एंड बट्स हैं। क्या इफ्स एंड बट्स हैं समझते हैं। ये जो पर्टिकुलर प्रपोजल है कि ठीक है भाई कोविड 19 रिलेटेड जो वैक्सीन है उनके ऊपर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स नहीं लगेंगे, ये कोविड 19 ड्रग्स और डायग्नोस्टिक्स के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। आप समझिए, आपको पता है कि कोविड 19 की एक वैक्सीन बनने में बहुत से इनपुट्स लगते हैं। जैसे फाइजर ने अपनी वैक्सीन बनाई तो फाइजर की जो फाइनल वैक्सीन बनी उसमें कुछ इनपुट्स लगे, उन इनपुट्स के बेसिस पे फाइनल वैक्सीन बनी। तो हो सकता है कि इस वैक्सीन के ऊपर आईपी वेवर दे दिया जाए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वेवर, लेकिन जो उसके अंदर ड्रग लगता है उसके ऊपर वेवर नहीं मिलेगा। तो इंडिया की अगर कोई कंपनी कल की डेट में फाइजर बनाती है तो फाइजर में जो लगने वाला ड्रग है ना, वो ओरिजिनल मेकर कंपनी से ही खरीदना पड़ेगा। मतलब बहुत चेक्स एंड बैलेंसेस है। कल की डेट में यूरोपियन यूनियन का प्रपोजल अगर ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट होता भी है तो उस केस में भी बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी। प्लस कौन सी कंट्रीज में ये वैक्सीन मैन्युफैक्चर हो सकती हैं, ये भी अपने आप में एक बड़ी चीज है। इन वेवर्स के बारे में लिखा है कि वो डेवलपिंग कंट्रीज जिन्होंने अब तक कोविड 19 की 10% डोजेज नहीं एक्सपोर्ट की, उन्हीं को ये सुविधा दी जाएगी। अब इंडिया तो वैक्सीन मैन्युफैक्चरर है, वैक्सीन एक्सपोर्टर है दुनिया का। दुनिया में जो भी वैक्सीन कोरोना वायरस की कंज्यूम हुई है, बहुत हद तक इंडिया ने एक्सपोर्ट की है। तो इंडिया इतना बड़ा एक्सपोर्टर है, कल की डेट में अगर यूरोपियन यूनियन ये रिस्ट्रिक्शन डाल देता है कि भाई केवल वो कंट्रीज जिन्होंने आज तक की एक्सपोर्टेड वैक्सीन की 10% से कम एक्सपोर्ट की है उनको ही हम ये आईपी का वेवर देंगे, तो इससे इंडिया को खासकर कोई फायदा नहीं बैठेगा। तो कल की डेट में यूरोपियन यूनियन कौन सा प्रपोजल अडॉप्ट करेगा इसके बारे में हमको जानकारी है नहीं। तो एक फर्जी टाइप का एश्योरेंस आ गया है यूरोपियन यूनियन की तरफ से कि हाँ भाई कोविड 19 की वैक्सीन को वेवर देना है नहीं देना इसके बारे में हम सोचेंगे। जब पूरी दुनिया में सेकेंड वेव थर्ड वेव फैल रही थी तब इन लोग की बुद्धि नहीं खुली है, अब इनकी बुद्धि खुली है, वो भी लिमिटेड टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ खुली है। पता नहीं कितनी तरीके की टर्म्स एंड कंडीशंस लगाएँगे, कौन से बल्क ड्रग को वेवर देंगे, कौन से को नहीं देंगे, कौन सी वैक्सीन को वेवर मिलेगा, कौन से कोविड डिवाइस को वेवर मिलेगा नहीं मिलेगा, कुछ अभी पता नहीं है। इसके ऊपर बातचीत चलेगी अभी महीनों तक और महीनों बाद डिसाइड होगा कि वेवर देना है कि नहीं देना। दुनिया भर में जब कोविड 19 से लोग रिकवर कर रहे होंगे तब ये वेवर देंगे। Let's see क्या होता है।
अब इनका बैकग्राउंड क्या है टॉक्स का? बैकग्राउंड ये है कि भाई इंडिया ने एक लेटर भेजा है director general of WTO Ngozi Okonjo Iweala को 23 दिसंबर को ट्रिप्स वेवर को लेके, जो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने प्रपोजल सबमिट किया था तो अक्टूबर 2020। इस प्रपोजल के बारे में पिछले एक डेढ़ साल से हम लोग अपने डिस्कशंस में डिस्कस कर रहे हैं कि इंडिया साउथ अफ्रीका ने मिलकर ये बोला है कि भाई कोविड 19 की वैक्सीन के ऊपर जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का आप कह लो जो मतलब रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है उसको हटा दिया जाए। हालाँकि डेवलप्ड कंट्रीज ने इसको अडॉप्ट करने से मना कर दिया। जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, लो और मिडिल इनकम कंट्रीज है, वो तो बोलेंगे ठीक है भाई आप वेवर दे दो, वेवर दे दोगे तो हमको फायदा हो जाएगा। चाइना ने ऐसा नहीं बोला, यूएस ने लिमिटेड टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ बोला, और अब तक ऐसा कोई भी ट्रिप्स वेवर कोविड 19 की वैक्सीन्स को नहीं दिया गया है। अभी भी कोविड 19 की वैक्सीन्स वही कंपनियाँ बेच सकती हैं जिन्होंने उनको बनाया है। ये अलग बात है कि उन कंपनियों को भी वैक्सीन बनाने के लिए सरकारों से हजारों करोड़ रुपया मिला है, लेकिन उससे मैटर नहीं करता। कंपनियों की जेबें भरनी चाहिए, दवाई बन के जो बिलियनियर्स हैं वो और बिलियनियर हो जाने चाहिए। शायद इस प्रकार की अप्रोच है इंटरनेशनल कम्युनिटी की। और फिर ये इंडिया को लेक्चर देते हैं कि तुम यूक्रेन वॉर में मॉरली गलत कर रहे हो। जीएस पेपर टू हेल्थ और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में न्यूज आपको काम आएगी। फिर नेक्स्ट है jet fuel price raised by over 18 percent. भाई 18 परसेंट बढ़ गए हैं जेट फ्यूल प्राइसेस। आप कह सकते हो इस साल छठी बार जेट फ्यूल प्राइसेस बढ़े हैं और प्रति किलो लीटर एक लाख रुपए से ज्यादा के हो गया है। जो एविएशन टरबाइन फ्यूल है जिससे एयरप्लेन्स उड़ते हैं, इसके दाम प्रति किलो लीटर सत्रह हजार एक सौ पैंतीस रुपए बढ़े हैं, जो कि लगभग 18.3 परसेंट होता है। प्रति किलो लीटर एटीएफ बिक रहा है एक लाख दस हजार रुपए का अप्रोक्सीमेटली दिल्ली में। देखिए हर महीने की एक और 16 तारीख को जेट फ्यूल प्राइसेस को रिवाइज किया जाता है और इस साल में छठी बार जेट फ्यूल प्राइसेस बढ़ चुके हैं। अगर तेल के दाम देखे जाएँ तो यूक्रेन रशिया क्राइसिस के समय पे पिछले हफ्ते तेल के दाम ऑलमोस्ट 140 यूएस डॉलर पर बैरल पहुँच गए थे। हालाँकि वो थोड़े से स्टेबलाइज हो गए हैं, अभी 100 डॉलर पर बैरल पे वो आ गए हैं। अगर जेट फ्यूल की बात की जाए तो एविएशन टरबाइन फ्यूल एक एयरलाइन की कॉस्ट का लगभग 40 प्रतिशत होता है। तो ऐसे केसेस में तेल के दाम बढ़ना, एटीएफ एविएशन टरबाइन फ्यूल के दाम बढ़ना, ये एक अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि जब एटीएफ बढ़ेगा तो फ्लाइट्स का रनिंग खर्चा बढ़ेगा, लोगों का फ्लाइटों में बैठना महँगा होगा, क्योंकि जो फ्लाइट्स हैं वो अपने दाम बढ़ाएँगे, ये बट ऑब्वियस है। यहाँ पे कुछ डाटा दे रखा है कि भाई अगस्त 2008 में एविएशन टरबाइन फ्यूल हाईएस्ट हुआ था 71,000 रुपीस पे, अब तो एक लाख दस हजार रुपए पहुँच चुका है। आगे और बढ़ सकता है अगर इंटरनेशनल क्रूड ऑयल के दाम बढ़ते हैं, ब्रेंट क्रूड ऑयल के दाम बढ़ते हैं, तो डेफिनेटली एविएशन टरबाइन फ्यूल के भी दाम बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। ओके, ये कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रखी है, ये मैं आपको अवेलेबल करवा दूँगा। ये दाम बता रहा है कि पेट्रोल के क्या चल रहे हैं, डीजल के क्या चल रहे हैं, ये आप अलग से पढ़ सकते हो, मैं पीपीटी अवेलेबल करवा दूँगा। GS paper three Indian economy और एनर्जी में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड की है one rank one pension scheme. देखिए जब ये one rank one pension scheme लाई गई थी, इसमें कट ऑफ डेट रखा गया था 1 जुलाई 2014।
One rank one pension scheme का लॉजिक ये था कि जो भी आर्म्ड फोर्सेस के पर्सनल सेम रैंक पर रिटायर कर रहे हैं उनको सेम पेंशन दी जाए। लेकिन अब उसमें कुछ लिमिटेशंस है। लिमिटेशंस ये है कि एक रैंक पे, मान लीजिए सूबेदार की रैंक से कोई रिटायर हो रहा है, तो किसी ने एक साल सूबेदार काम करके रिटायर किया, कोई पांच छह साल तक सूबेदार की रैंक पे रहा और फिर वो रिटायर हुआ। तो एक प्रॉपर ग्रेजुएटेड फॉर्मूला यहां पे सरकार के द्वारा बनाया गया वन रैंक वन पेंशन पे, जिसमें कट ऑफ डेट को रखा गया 1 जुलाई 2014 और इस कट ऑफ डेट के हिसाब से सेटअप किया जाएगा कि हाँ भाई किसको कितनी पेंशन दी जाएगी। 1 जुलाई 2014 के बाद हर पांच साल पे जो पेंशन होती है पेंशनर्स की, इसको रीफिक्स किया जाएगा, यह नियम कानून रखा गया। इस particular one rank one pension scheme के अगेंस्ट बहुत सारे पिटिशनर्स पहुंच गए कहां, सुप्रीम कोर्ट में, और उन्होंने जाके बोला कि भाई देखिए जो 7 नवंबर 2015 को गवर्नमेंट का कम्युनिकेशन आया है इसमें गड़बड़ है, ये जो कट ऑफ डेट है 1 जुलाई 2014 गड़बड़ है, दो, 1 जुलाई 2014 के बाद के जो पेंशनर्स है उससे पहले के जो पेंशनर्स है उसमें खासा डिफरेंस आ जाता है पैसे के अमाउंट में, पेंशन के अमाउंट में, ये कंटेंशन था इन पेंशनर्स का। तो सुप्रीम कोर्ट में वो फाइट कर रहे थे कि सरकार के इस मेथोडोलॉजी को बदलवाइए, इस फॉर्मूले को बदलवाइए। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने यहां पे क्लियरली बोला है कि देखिए भाई, एक कट ऑफ डेट तो रखनी पड़ेगी ना, ऐसे तो हम कोई फॉर्मूला रख ही नहीं पाएंगे, कोई ना कोई तो ग्रेजुएटेड फॉर्मूला निकालना ही पड़ेगा ना, कोई ना कोई कट ऑफ डेट तो रखनी ही पड़ेगी ना। तो अब 1 जुलाई 2014 के बाद कोई रिटायर हुआ, उससे पहले कोई रिटायर हुआ, उसके रिटायरमेंट बेनिफिट में अगर फर्क आता है तो ये फर्क तो किसी भी कट ऑफ डेट में आएगा ही आएगा, ठीक है ना। एक पर्सन जो कि 3 साल सीनियर है उससे 3 साल जूनियर बंदा रिटायर हुआ है, तो दोनों की पेंशन में तो फर्क आएगा ही आएगा। तो सरकार द्वारा बनाई गई one rank one pension scheme को सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे सही बताया है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि इस पेंशन स्कीम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ये अलग बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने यूनियन गवर्नमेंट को बोला है कि 1 जुलाई 2014 का 5 साल का टाइम 1 जुलाई 2019 को एक्सपायर हो चुका है, तो अब आप पेंशन का रीफिक्सेशन करिए, फिर से पेंशन देखिए, क्योंकि हर सर, केंद्र की सरकार ने ओआरओपी में क्लियरली बोला है कि हर 5 साल पे पेंशन का रीफिक्सेशन होगा, क्योंकि हर 5 साल पे कैलकुलेट किया जाएगा कितनी महंगाई बढ़ी और उसके हिसाब से पेंशन को भी थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ाया जाएगा। तो अभी के लिए ये जो मॉडिफाइड एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन के आधार पर वन रैंक वन पेंशन का जो फॉर्मूला डिवाइस किया गया है उसको सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे सही बताया है। जीएस पेपर 3 डिफेंस में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई एक हाउस पैनल बना है और उस हाउस पैनल का ये बोलना है, बेसिकली हाउस पैनल यानी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट जो है, लोकसभा की जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है उसकी रिपोर्ट आई है मनरेगा के ऊपर, और मनरेगा को लेकर बड़ी प्रॉब्लम बताई गई है। इसके अंदर फेक जॉब कार्ड्स इशू किए जा रहे हैं, बहुत करप्शन हो रहा है, मस्टर रोल्स की लेट अपलोडिंग हो रही है, लेट अपलोडिंग होगी तो ऑब्वियस सी बात है लेट पेमेंट जाएंगी, मटेरियल्स की पेमेंट लेट जा रही है, बहुत सारे फेक बेनिफिशरीज हैं। तो कुल मिला के मनरेगा के अंदर की प्रॉब्लम्स को पॉइंट आउट किया है इस कमेटी की रिपोर्ट ने।
प्लस साथ साथ ये कमेटी ये भी बोल रही है कि जो नेशनल रूरल हाउसिंग मिशन के अंदर जो बेनिफिशरीज हैं वो फेक हैं। प्लस सीनियर सिटीजन्स और विडोज की जो करंट पेंशन है दो सौ रुपए प्रति महीने की, इसको पांच सौ रुपए प्रति महीने की करने की बात की जा रही है। फिर ये बताया जा रहा है कि मनरेगा के अंदर कुछ फेक लेबरर्स हैं, वो अपने आप को हर साल रजिस्टर कर लेते हैं और गलत तरीके से मनरेगा स्कीम का फायदा उठा लेते हैं। जेन्युइन लेबर्स को फायदा कम मिलता है, जो जेन्युइन लेबर्स काम कर भी रहे हैं उनका मस्टर लेट अपलोड होता है तो उनकी पेमेंट डिले हो जाती है। और सरकार की तरफ से जो स्कीम को एलोकेशन हुआ है 2022-23 में तिहत्तर हजार करोड़ रुपए का, ये भी बहुत कम है। इससे स्कीम की इफेक्टिवनेस के ऊपर प्रॉब्लम आएगी। ये सारे के सारे वही पॉइंट्स हैं जो कि पहले मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। अक्सर कर द हिंदू एडिटोरियल में हम इस प्रकार के पॉइंट्स को डिस्कस करते रहते हैं। तो मनरेगा में प्रॉब्लम क्या है? फेक जॉब कार्ड, और उससे भी बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जो लोग मनरेगा में काम कर लेते हैं उनके मस्टर्स को लेट अपडेट किया जाता है। अब चूंकि मस्टर्स को लेट अपडेट किया जाता है तो सरकार के पास लेट इंफॉर्मेशन पहुंचती है, सरकार उनका पेमेंट लेट करती है। तो सोचिए मैं एक मजदूर हूं, मैं मनरेगा के अंदर आज जाके काम करूं, मेरा मस्टर लोड हो रहा है दो महीने के बाद, मेरी पेमेंट आ रही है चार महीने के बाद। तो मैंने आज काम किया, मुझे आज साढ़े तीन सौ रुपए की जरूरत है, घर में खाना खरीदना है, दाल खरीदना है, पेमेंट आ रही है चार महीने बाद, तो दिमाग खराब हो जाएगा ना आदमी का कि यार ये क्या बवाल चल रहा है, मनरेगा के अंदर काम किए जा रहे हैं, पेमेंट पता नहीं कब आएगी, आएगी भी कि नहीं आएगी पता नहीं। तो ये न्यूज है जीएस पेपर फोर में, ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है rejuvenation project of thirteen rivers. Ministry of environment forest और क्लाइमेट चेंज ने तेरह major rivers of the countries के लिए को रेजुविनेट करने के लिए एक प्रोजेक्ट चलाया है। ये तेरह रिवर्स में हिमालयन रिवर्स ये हैं, डेक्कन और पेनिनसुलर रिवर्स ये हैं, और इनलैंड ड्रेन रिवर केवल एक है लूनी। ये तेरह rivers 57.45% of the Indian geographical इलाके को कवर करती हैं। चार इसके गोल्स हैं, sustainable management, biodiversity conservation, sustainable livelihood, knowledge management, ये सब बातें हैं। इन तेरह रिवर्स को क्यों सेलेक्ट किया गया रिजुविनेशन के लिए? तो Indian Council of Forestry Research and Education ने डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार की, उसके बेसिस पे इन तेरह रिवर्स को आइडेंटिफाई किया गया। लगभग 19,300 करोड़ रुपए यहां पे खर्च किया जाएगा। अगले पांच साल तक इन रिवर्स को रिजुविनेट करने की कोशिश की जाएगी। रिजुविनेट करने में इन रिवर्स के बगल में जो फॉरेस्ट है वहां पे ट्रीज लगाए जाएंगे, उन फॉरेस्ट को रिक्यूपरेट किया जाएगा, ठीक है ना। इन रिवर्स के आसपास 7,417 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके में नए फॉरेस्ट बनाए जाएंगे। ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। इसके क्या-क्या फायदे हैं, कितना CO2 ये सीक्वेस्टर कर सकती हैं, इसके बारे में कुछ पॉइंट यहाँ पे एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं। ये न्यूज हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि द हिंदू एडिटोरियल में भी इसके ऊपर एक डिटेल्ड आर्टिकल आएगा ही आएगा। जीएस पेपर थ्री कंजर्वेशन में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. आज के Current Affairs में इतना ही। एडिटोरियल आपको दिन में तीन से साढ़े तीन तक मिल जाएगा। ज्यादा से ज्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करिएगा, Insta पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, and if possible click the join button. Have a great day friends, good bye.